नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उड़ीसा में विदेश से लौटने वाले 246 लोगों को कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद झारखंड में भी हड़कंप। पड़ोसी राज्य उड़ीसा में 24 नवंबर से 7 दिसंबर तक विदेश से लौटे 800 लोगों में 246 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इस सूचना ने झारखंड की भी चिंता बढ़ा दी है। बता दें, यहाँ भी इस समय विदेश से 127 लोग लौटे हैं। इन सभी की पहचान की कवायद जारी है। ये यात्री जोखिम वाले देशों से लौटे हैं। बता दें, झारखंड की परेशानी यह है कि यहाँ जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा नहीं है। झारखंड का स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से पड़ोसी राज्य उड़ीसा पर ही जांच के लिए निर्भर है। यहाँ से नमूने जांच के लिए उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर भेजे जाते हैं। वहाँ से जांच रिपोर्ट काफ़ी विलंब से आती है। समय पर कोरोना के इस नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की पहचान नहीं होने से संक्रमण काफ़ी तेजी से बढ़ सकता है। झारखंड की राजधानी रांची समेत अन्य जिलों में आज सुबह से ही मौसम का मिजाज बदल रहा है। बता दें, कोहरे के बाद आसमान साफ है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 13 दिसंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध रहेगा, इसके बाद आसमान साफ रहेगी। इस बीच बारिश की संभावना नहीं जताई गई है। रात में तापमान में गिरावट से कपकपी बढ़ने की संभावना है। बता दें, मौसम विभाग में अपने पूर्वानुमान में बताया है कि सुबह में कोहरा या धुंध रह सकता है, जबकि बाद में आसमान साफ रहने की संभावना है। नए साल से झारखंड में 30 प्रतिशत तक महंगी होगी बिजली। नए साल में राज्य में बिजली की दर में 30 प्रतिशत तक बढ़ोतरी हो सकती है। बता दें, वर्ष 2022-23 के लिए झारखंड बिजली वितरण निगम ने दर बढ़ाने का प्रस्ताव राज्य विद्युत नियामक आयोग को सौंप दिया है। आयोग को सौंपी गई वार्षिक रिपोर्ट में उल्लेख है कि फिलहाल बिजली वितरण निगम का घाटा पैंसठ सौ करोड़ का है। पिछले दो वित्तीय वर्ष से बिजली वितरण निगम को दर बढ़ाने की स्वीकृति नहीं मिली है, जिससे घाटा बढ़ता जा रहा है। निगम के प्रस्ताव पर अमल हुआ तो बिजली उपभोक्ताओं की जेब पर भार पड़ेगा। तेरह लाख लोगों को मिलेगा यूनिवर्सल पेंशन का लाभ। मंत्री झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने मंगलवार को खूंटी जिले के मुरहू प्रखंड के कुंजला गांव में आयोजित आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कहा कि पूर्व की सरकार में यहां की जनता को काफ़ी परेशानी हुई, कई लोगों पर राजद्रोह का केस भी हुआ। हमारी सरकार बनने के बाद सबसे पहले राजद्रोह के मामले को समाप्त करने का निर्णय लिया। पहले ही कैबिनेट की बैठक में पहला निर्णय यही लिया गया। बता दें, यूनिवर्सल पेंशन योजना के तहत तेरह लाख लोगों को लाभ मिलेगा। पंचायतों में शिविर लगाए जा रहे हैं। अब सरकार आपके घर आकर काम कर रही है।
झारखंड जगुआर के कैंप के पास नक्सलियों ने की फायरिंग। झारखंड के सरायकेला जिला मुख्यालय से करीब सैंतालीस किलोमीटर दूर कुचाई व खूंटी जिले के अड़की सीमा पर पुनिसिर गांव के पास स्थित झारखंड जगुआर पिकेट के पास नक्सलियों ने फायरिंग कर दी। वहीं दूसरी ओर इस फायरिंग के बाद झारखंड जगुआर पिकेट पर तैनात जवानों में भी जवाबी कार्रवाई करते हुए फायरिंग की। बताया जाता है कि दोनों ओर से 50 से 60 राउंड से अधिक की फायरिंग हुई। इसके बाद नक्सली रात के अंधेरे में वहां से भाग निकले। इस दौरान पुलिस ने नक्सली पर्चा बरामद किया है। सालाना पाँच लाख से अधिक इनकम पर झारखंड प्रोफेशनल टैक्स अनिवार्य। सालाना पाँच लाख से अधिक कमाई करने वाले सभी व्यक्ति एवं व्यापारी झारखंड प्रोफेशनल टैक्स के दायरे में हैं। सभी से उनकी लायबिलिटी के अनुसार झारखंड प्रोफेशनल टैक्स लेने की तैयारी में राज्य वाणिज्य कर ने हजारीबाग एवं चतरा में जागरूकता अभियान शुरू किया है। बता दें, इसमें tax payer, chamber of commerce, professional tax practitioner, अधिवक्ता, चार्टर्ड अकाउंटेंट एवं आजीविका वृत्त करने वाले व्यक्तियों को झारखंड प्रोफेशनल टैक्स देने के लिए प्रेरित करने एवं टैक्स नहीं देने वालों को होने वाली नुकसान की जानकारी से अवगत कराया जा रहा है। एकलव्य विद्यालय निर्माण को लेकर सिलागाई में पथराव के बाद लाठीचार्ज। रांची जिले के चान्हो प्रखंड के सिलागाई गांव में एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्माण को लेकर आयोजित ग्राम सभा में जमकर बवाल हुआ। बता दें, पुलिस के रोकने के बावजूद ग्राम सभा में हथियारों से लैस बाहरी लोग घुस गए और हंगामा शुरू कर दिया। एकलव्य आवासीय विद्यालय का विरोध कर रहे लोगों की इसके निर्माण का समर्थन कर रहे ग्रामीणों से झड़प शुरू हो गई। इसके बाद प्रशासन ने तत्काल ग्राम सभा रोक दी। हालात को नियंत्रित करने के लिए पुलिस ने लाठियां भी भांजी। बता दें, कुछ ग्रामीणों को चोट भी लगी है। हटाए नहीं जाएंगे देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री। देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री को हटाने को लेकर चुनाव आयोग का आदेश राज्य सरकार को प्राप्त हो गया है। इस पर कार्मिक विभाग ने कार्रवाई भी शुरू कर दी है, लेकिन उन्हें हटाने को लेकर फिलहाल आदेश नहीं दिए गए हैं। सूत्रों के अनुसार इस मामले में सरकार विधि परामर्श लेगी और इसके आधार पर ही कोई कार्रवाई शुरू होगी। बता दें, फिलहाल देवघर के उपायुक्त को राहत मिली है। मामला कोर्ट तक जाने की भी पूरी संभावना है। पूरा प्रकरण राजनीतिक रूप में भी ले रहा है और इस मामले में सत्ताधारी दलों झामुमो और कांग्रेस ने चुनाव आयोग के निर्णय की आलोचना की है, जबकि भाजपा आयोग के फैसले की सराहना कर रही है।
सरना को अलग धर्म के रूप में शामिल करने के लिए जंतर मंतर पर प्रदर्शन। जनगणना परिपत्र में सरना को अलग धर्म के रूप में शामिल करने की मांग को लेकर मंगलवार को झारखंड से आए सरना समुदाय के लोगों ने किया प्रदर्शन। बता दें, जंतर मंतर पर हुए इस विरोध प्रदर्शन में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए, जिन्होंने कहा कि वे लंबे समय से इसकी मांग कर रहे हैं, लेकिन अब तक इस पर कोई सुनवाई नहीं हो रही है। बता दें, राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान से जुड़े सभा अध्यक्ष डॉक्टर कर्मा उरांव ने कहा कि प्राकृतिक सरना धर्म एक विश्व धर्म है, लेकिन आज तक उसे पहचान नहीं दी गई है। सरना धर्म को जनगणना परिपत्र में शामिल करने की मांग लगातार की जा रही है। झारखंड में कोरोना के 10 नए केस मिले हैं, जबकि 6 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सैंतालीस है। भारत में बयासी सौ तीन मरीज मिले हैं, जबकि बानवे सौ सतासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौरानवे हज़ार पैंतीस है। जेपीएससी रिजल्ट रद्द करने की मांग को लेकर राजभवन के पास छात्रों का प्रदर्शन। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी रिजल्ट में हो रहे भ्रष्टाचार के विरोध आंदोलन के सैंतीसवें दिन राजभवन के समक्ष महाधरना दिया गया, जिसमें राज्य के विभिन्न जिलों से छात्र शामिल हुए। बता दें, सुबह दस बजे से शुरू हुआ धरना कार्यक्रम में लगभग 400 विद्यार्थी शामिल हुए हैं। धरने में शामिल छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो व मनोज यादव ने राज्यपाल से झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा के रिजल्ट को रद्द करने की मांग करते हुए कहा कि जेपीएससी के द्वारा दिनांक 19 अक्टूबर को झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन किया गया था। झारखंड में लापरवाही बरतने वाले एसपी और एसएसपी पर गिरेगी पुलिस मुख्यालय की गाज। पुलिस मुख्यालय राज्य में अब सभी जिलों के एसएसपी, एसपी के कार्यों की समीक्षा करेगा। एक साल के भीतर एसपी, एसएसपी ने कैसा प्रदर्शन किया, इसकी बिंदुवार समीक्षा होगी। बता दें, डीजीपी नीरज सिन्हा ने सभी रेंज डीआईजी, जोनल आईजी को इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। उन्होंने रेंज डीआईजी व जोनल आईजी से एसएसपी, एसपी की वार्षिक कार्य मूल्यांकन रिपोर्ट ससमय देने का आदेश दिया है और यह भी कहा है कि उस रिपोर्ट में इस बात का भी जिक्र करना है कि एक साल के भीतर मासिक कार्य रिपोर्ट पर पुलिस मुख्यालय की टिप्पणी क्या थी। बिरसा की धरती की सेवा करना चाहती है सरकार, मंत्री। राज्य सरकार की पहली प्राथमिकता है खूंटी। इस कारण ही राज्य गठन के बाद पहली कैबिनेट की बैठक में सरकार ने पहला फैसला लेकर खूंटी में राजद्रोह के दर्ज 50 मामलों को वापस लिया गया। यह बातें खूंटी में पत्रकारों से बातचीत करते हुए राज्य के वित्त मंत्री सह खूंटी जिला बीस सूत्री समिति के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कही। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार में खूंटी के लोगों को दिक्कतें हुई थी, राजद्रोह के मामले दर्ज हुए थे, लेकिन इस सरकार में ऐसा नहीं होगा।
उन्होंने कहा कि जनता से सीधा संवाद स्थापित कर उन्हें सरकार की योजनाओं की जानकारी देना ही आपके अधिकार, आपकी सरकार, आपके द्वार कार्यक्रम की पहली प्राथमिकता है। इंटर कॉलेजों में बढ़ेगी सीटें, शिक्षा मंत्री। राज्य के इंटर कॉलेजों में सीटें बढ़ेगी। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के प्रस्ताव पर अपनी मुहर लगा दी है। वैसे इंटर कॉलेज जहां निर्धारित सीटों से ज़्यादा नामांकन ले लिया गया था, वहां के करीब एक लाख छात्र छात्राओं का अब ग्यारहवीं का रजिस्ट्रेशन हो सकेगा और वे 2023 की इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की स्वीकृति के बाद अब झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से संबंधित संस्थानों में सीटें बढ़ाने का निर्देश दिया जाएगा। साथ ही ऐसे संस्थानों को कम से कम रजिस्ट्रेशन के लिए एक या दो सप्ताह का समय दिया जाएगा। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि ग्यारहवीं के रजिस्ट्रेशन की तारीख एक बार और बढ़ेगी। Mid day meal cooking cost की राशि की होगी मॉनिटरिंग। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों को कुकिंग कास्ट की राशि देने की मॉनिटरिंग की जाएगी। इसके लिए संकुल स्तर से लेकर प्रमंडल स्तर के पदाधिकारियों को जिम्मेदारी दी गई है। बता दें, 2020-21 की शैक्षणिक सत्र में पहली से आठवीं में पढ़ने वाले बच्चों के बैंक खाते में दी जाने वाली राशि की मॉनिटरिंग की निर्देश दिया गया है। प्रमंडल के क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक को प्रमंडल के दो फीसदी स्कूलों की मॉनिटरिंग करनी होगी। वहीं जिला शिक्षा पदाधिकारी को पाँच फीसदी स्कूल की, जिला शिक्षा अधीक्षक को दस फीसदी स्कूलों की, क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी को पंद्रह फीसदी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को बीस, वहीं प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी को चालीस फीसदी, प्रखंड साधन सेवी को पचास फीसदी। लोहरदगा जिले के सेरेदांग थाना क्षेत्र में नक्सलियों ने सड़क एवं पुलिया निर्माण कार्य में लगे तीन मशीन और दो पानी टैंक को आग के हवाले कर दिया है। बता दें, घटना अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र हेनहे एवं रोडो टोली की है। नक्सलियों ने संचालित पथ निर्माण तथा पुलिया निर्माण को बंद करवा दिया है। मशीनों व टैंकर को आग के हवाले कर भाकपा माओवादी संगठन ने एक बार फिर सक्रिय हो गया है। बता दें, तीन मिक्सर मशीन और दो पानी टैंक को आग के हवाले करने के बाद चेतावनी दिया गया है कि अगर दोबारा कार्य शुरू हुआ तो ठेकेदार को गंभीर परिणाम भुगतना पड़ेगा। धन्यवाद।